आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में पास क्या गिवन है कि अपने पास यहाँ पे एक non-isotropic अपने पास यहाँ पे solid मेटल का हमारे पास यहाँ पे क्यूब है और उसके लिए जो अपने पास यहाँ पे लीनियर कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन अपने पास यहाँ पे वो गिवन है। वो अपने पास यहाँ पे x-axis और जो y-axis है उसके अलावा में उसकी वैल्यू कितनी है वो है five into ten to the power minus four और जो अपने पास यहाँ पे z-axis है उसके अलोंग में है five into ten to the power minus five पर डिग्री सेल्सियस। तो बोला कि मेरे पास यहाँ पे जो इसका कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन होगा solid का, वो मेरे पास यहाँ पे gamma into ten to power minus five पर डिग्री सेल्सियस। तो बोला जो gamma की वैल्यू होगी वो कितनी होगी, ये अपने को फाइंड आउट करना है इस क्वेश्चन में। तो इस क्वेश्चन को अपने यहाँ पे सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मान लेते हैं मेरे पास ये कोई क्यूब है, ये अपना क्यूब है यहाँ पे, ठीक है, ये क्यूब है, इसकी मैं एक्सिस सिस्टम यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ। ये वाली जो एक्सिस है मेरे पास यहाँ पे, इसको मैं बोलता हूँ x-axis, ये वाले एक्सिस है मेरे पास को बोलता हूँ मैं y-axis, ये और ये वाले एक्सिस उसको बोलता हूँ यहाँ पे z-axis. अब यहाँ पे इसकी जो साइड्स है उसको यहाँ बोल देता हूँ इनिशियली ए है, ये भी, ये भी ए है और ये भी ए है। तो उसका जो इनिशियल वॉल्यूम आएगा यहाँ पे वी आएगा, इनिशियल वॉल्यूम वो क्या हो जाएगा ए क्यूब, ठीक है, और यूनिट क्यूब, ठीक है, यूनिट क्यूब में आएगा वैसे इसका वॉल्यूम। अब यहाँ पे अपन क्या बोलते हैं कि इसका जो इनिशियल टेम्परेचर है यहाँ पे उसको मैं बोलता हूँ ये ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे इनिशियली, ठीक है। अब मैंने क्या किया, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से इसका टेम्परेचर है वो किसी temperature T equal to T degree Celsius का मैंने इंक्रीज़ किया, तो यहाँ पे जो इसकी साइड हो जाएगी उसको मैं बोलूँगा ये मेरे पास हो जाएगा, हो जाएगा ये जो एक्सिस की साइड में जो साइड है मेरे पास हो जाएगी ए वन डैश, ठीक है। इसकी जो साइड है y-axis ए एक्स डैश बोलता हूँ यहाँ पे, ए एक्स डैश, और ये जो साइड हो जाएगी वो हो जाएगी ए वाई डैश, और जो z-axis के अलोंग में साइड हो जाएगी ए जेड डैश। तो इसका जो नया वॉल्यूम आएगा उसको कैसे लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे, किसी टेम्परेचर पे जो वॉल्यूम आएगा उसको मैं बोलता हूँ यहाँ पे वी डैश हो जाएगा, वो क्या आ जाएगा A X dash dot A Y dash dot A Z dot, ठीक है, ए जेड डैश। तो यहाँ से मेरे पास क्या जाएगा, अपने को पता है कि जो कोई भी अपने पास ऑब्जेक्ट होता है उसका लीनियर एक्सपेंशन का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है यहाँ पे L is equal to L naught one plus alpha delta T. ये होता है मेरे पास यहाँ पे अल्फा क्या होता है, अल्फा उसका लीनियर एक्सपेंशन कोफिशिएंट होता है, एल नोट उसकी लेंथ होती है, और यहाँ डेल्टा टी क्या होता है, चेंज इन टेम्परेचर। तो यहाँ पे अगर मैं डेल्टा टी कैलकुलेट करूँगा इस कंडीशन में तो मेरे पास क्या आ जाएगा, final temperature T degree Celsius minus initial कितना है जीरो डिग्री सेल्सियस, तो डेल्टा टी कितना जाएगा, आ जाएगा टी डिग्री सेल्सियस। ये मेरे पास आ जाएगा डेल्टा टी की वैल्यू। और यहाँ मेरे पास क्या है, सबके लिए अल्फा अलग अलग है, एक्स एक्सिस के अल्फा अलग अल्फा को बोलता हूँ मैं यहाँ पे अल्फा एक्स, वाई एक्सिस के अलग मैं उसको बोलता हूँ अल्फा वाई, और जेड वाले के अलोंग में बोलता हूँ अल्फ़ा जेड बोल दिया मैंने यहाँ पे। तो मेरे पास यहाँ पे जो वैल्यू है मेरे पास वो मैं लिख सकता हूँ कि जो ए डैश एक्स क्या आएगा, फाइनल लेंथ आएगी x-axis के अलोंग में क्यूब की, वो क्या आ जाएगी, इसकी initial length A into one plus alpha x into delta T के इक्वल हो जाएगा। ए वाई डैश क्या हो जाएगा, हो जाएगा A into one plus alpha y into T, और जो ए डैश जेड हो जाएगा वो हो जाएगा A into one plus alpha Z into T, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं पुट कर दूंगा वैल्यू, मेरे पास जो फाइनल वॉल्यूम आएगा वी डैश, उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, हो जाएगी सबका मल्टीपल होगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ए क्यूब आ जाएगा बाहर, तो इधर रहेगा one plus alpha x T one plus alpha y T one plus alpha Z T आएगा। और ए क्यूब क्या था मेरे पास यहाँ पे, इनिशियल वॉल्यूम था, तो मेरे पास आएगा V dash is equal to V. सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो दो, ये वाला और जो ये वाला है, इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये आ जाएगा one plus alpha x T plus alpha y T plus alpha x alpha y T square और रहेगा मल्टीप्लाई में one plus alpha z into T. तो इसको अपन फर्दर सोल्व करेंगे तो क्या जाएगा, यह आ जाएगा v into one plus alpha x plus alpha y into T plus alpha x alpha y T square is equal to one plus alpha z T, ये रहेगा। इसको फर्दर मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास क्या जाएगा, जो वी डैश आ जाएगा वो आ जाएगा v into वन से मल्टीप्लाई करूँगा क्या आ जाएगा one plus alpha x plus alpha y into T plus alpha x alpha y T square plus alpha Z T से मल्टीप्लाई करूँगा जाएगा अल्फा जेड टी प्लस क्या हो जाएगा alpha z into alpha x plus alpha y T plus alpha x alpha y alpha z T cube आ जाएगा। इसको अपन यहाँ फर्दर सोल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा वैल्यू, जो वी डैश आ जाएगी वो आ जाएगा v into वन प्लस, यहाँ पे जो टी वाली है सबको क्या लूँगा, कॉमन लूँगा पावर को, तो टी की पावर क्या है वन यहाँ पे, टी की पावर यहाँ पे, ठीक है। मेरे पास क्या हो जाएगी यहाँ टी स्क्वायर रहेगा मेरे पास ये, ठीक है। तो टी की पावर वन यहाँ दो जगह है, तो मेरे पास क्या जाएगा, ये रहेगा Alpha x plus alpha y plus alpha z into T plus ये रहेगा alpha x alpha y plus alpha y alpha z plus alpha z alpha x into T square plus alpha x alpha y alpha z into T cube. यह रहेगा मेरे पास यहाँ पे। अब अपने को पता है यहाँ पे जो वैल्यू मेरे पास यहाँ पे अल्फ़ा की, अल्फ़ा एक्स की वैल्यू क्या गिवन है मेरे पास यहाँ पे, अल्फ़ा एक्स और वाई की वैल्यू मेरे पास इक्वल गिवन है, वो कितना है, अल्फ़ा एक्स की वैल्यू गिवन है वो है अपने पास five into ten to power minus four पर डिग्री सेल्सियस, और जो मेरे पास अल्फ़ा वाई के इक्वल है और जो अल्फ़ा जेड है मेरे पास यहाँ पे वो कितना है, वो है five into ten to power minus five पर डिग्री सेल्सियस। अपने यहाँ पे क्या दिख रहा है कि जो अब अल्फ़ा की वैल्यू क्या है ten to power minus five की पावर में है, तो जो अल्फ़ा एक्स अल्फ़ा वाई और अल्फ़ा क्यूब ये क्या हो जाएगा, वेरी लेस हो जाएगी क्वान्टिटीज़ की जो वैल्यू हो जाएगी वो बहुत कम हो जाएगी, क्योंकि ये वैल्यू मेरे पास almost ten to power minus कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस फाइव और minus four into minus four तो हो जाएगा मेरे पास यहाँ पे ऑलमोस्ट वैल्यू आ जाएगी मेरे पास कितना आ जाएगी, ये हो जाएगा मेरे पास यहाँ पे माइनस थर्टीन, ठीक है। तो मेरे पास ऑलमोस्ट क्या हो जाएगी वैल्यू माइनस थर्टीन ऑर्डर की आएगी। तो ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू क्या जाएगी मेरे पास ऑलमोस्ट टेन टू पावर मेरे पास ये आएगी माइनस नाइन के फॉर्म की आएगी। तो ये मेरे पास जो टर्म्स होगी उनको मैं क्या कर दूंगा यहाँ पे नेगलेक्ट कर दूंगा। मेरे पास क्या आएगा, जो फॉर्मूला बनेगा मेरे पास यहाँ पे जो क्या बनेगा हो जाएगा V dash is equal to V into one plus alpha x plus alpha y plus alpha z into T ये रहेगा। ये हायर पावर में क्या कर दूंगा कैंसिल कर दूंगा यहाँ पे। और अपने को पता है जो वॉल्यूम होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है वॉल्यूम एक्सपेंशन के लिए, वो होता है V dash is equal to V into one plus gamma delta T. Delta T अभी भी टी रहना है, तो मेरे पास यहाँ पे अगर कंपेरिजन करूँगा तो जो गामा की वैल्यू क्या जाएगी हो जाएगी alpha x plus alpha y plus alpha z. मेरे पास क्या जाएगा अल्फा एक्स की वैल्यू कितनी है मेरे पास यहाँ पे एक्स और वाई की इक्वल है कितना five into ten to power minus four, तो आ जाएगा five into ten to power minus four plus five into ten to power minus four plus five into ten to power minus five. तो मेरे पास यहाँ पे हो जाएगा, ये हो जाएगा ten into ten to power minus four plus five into ten to power minus five पर डिग्री सेल्सियस। ये जाएगा गामा की वैल्यू। इसको फर्दर सोल्व किया तो क्या जाएगा यहाँ पे, ये जाएगा, इसको लिखता हूँ hundred into ten to power minus five plus five into ten to power minus five पर डिग्री सेल्सियस। तो जो गामा आ जाएगा उसकी वैल्यू आ जाएगी one zero five into ten to power minus five पर डिग्री सेल्सियस। ये किसके इक्वल था, ये आपने बोला alpha into ten to power minus five पर डिग्री सेल्सियस के इक्वल था। तो यहाँ से कंपेयर करके जो अल्फा है उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, हो जाएगी 105। तो ये क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा अल्फा की वैल्यू के लिए। Thank you students.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।